पात जयाहिन नमस्कार बात करेंगे विदिए चांश्टेवर बठाइब दर 24 के बारे में तो देखे विदिए चांश्टेवर बठाइब दर 24 का रिजट लिए लागों बच्चों का रहे हैं और रोहनी की तैयारी बहुत सारे से बच्चे जो कंपलेट कर ली बस उनको बस रिजल्ट लिके इंतियार है तो उसा तो आपका जो रिजल्ट कब जारी किया जाएगा और क्या ओफिशल नोटिस में जो बताया गया तीन गुना क्या तीन गुना बच्चों को बुलाया जाएगा और आपकी जो सब्सक्राइब बच्टाब रहेगी और वह कट सतो है एक बार की इसमें लिखाओ को यूप पुलिस की सिपाय की लिए परिच्छा का रिजल्ट जल्द होगा जारी मलब की अभी एक नोटिस भी यूप पिलिस की द्वारा जारी की गी थी जिसमें जो आपका डीवी पीएश्टी होगा उनसे त्रोग बारे में बताया गय जिसे सुचारी रूप से मलब ढंग से चला लिए जाए एक बार से जिसे बच्चों को जो मलब की भेज़े जाए डीवी पेस्टिक लिए तो उनको दिक्कत ना होनी पड़े तो इसलिए तो मान की चल सकते हैं आपका जो रिजल्ट है वो आने की संभावना है और अगर देखने के बाद त्यारी करेंगे तो ऐसा सा तो नहीं होगा रहनी के लिया था तो आपको 10 से 15 दिन का समय दिये जाएगा इससे ज्यादा समय आपको नहीं दिये जाए यह चीज आप लोक धियान में रखना और यहां पर आपका जो मलब की रिजल्ट के साथ-साथ आपकी जो ऑफिसल एंसर किये वो भी जारी कर दी जाएगी आपके मलब की कितने नंबर है कितने स्कोर कार्ड है कितने नमलाइस नमल मिले हैं यह सबी जानकरी मलब की यह सबी जानकरी आपको देख सकते हैं रिजल्ट के तिन तो तो द्राइब साथ वो रिजल्ट के इनतियार आप लोग बस खतम हो चुका है बस रिजल्ट तैयार है बस सरकार को सरकार का आडर है मलक की गौर्णमेंट का आडर है रिजल्ट देने के लिए बस थोड़ा से समय और आपको चाहिए एक-दो दिन के अंदर आपका जो नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब करें जिसे आपको सब्सक्राइब करें आप तक पहती रहें